hello everyone, Meena Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे पालक पनीर की सब्जी, वो भी अलग तरीके से। और यह सब्जी पूड़ी पराठे के साथ बनाकर सर्व कर सकते हैं और यह सब्जी बच्चे बड़े सभी को पसंद आती है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। तो यहाँ पर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और तेल भी हमारा यहाँ पर अब गर्म हो गया है। तो यहाँ पर मैंने मोटा मोटा प्याज और shimla mirch काट लिया है, तो उनको हम इस तरीके से थोड़ा सा भून लेते हैं और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि हमारे प्याज और shimla mirch अच्छे से भुन जाए। हमें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ इनमें से कच्चापन निकालना है। ये देखिए हमारी प्याज और shimla mirch अच्छे से भुन गई है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब हम उसी कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल गरम हो गया है, उसके अंदर डालेंगे हम एक चम्मच जीरा। जीरे को चटकने देते हैं और दो पिंच हींग। तो हमारा जीरा और हींग चटक गया है। तो अब हम डालेंगे यहाँ पर कुछ ड्राई मसाले जैसे काली मिर्ची, लौंग, तेज़ पत्ता। इनको हम तेल के अंदर छोड़ देते हैं और करछी से थोड़ा इसको चला देते हैं ताकि तेज़ पत्ता, काली मिर्ची अच्छे से भुन जाए। और यहाँ पर हमने बारीक बारीक अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्ची काट लिया है। तो हम बारी बारी से सभी को इसी तेल के अंदर छोड़ देते हैं और इनको अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए अब हम डालेंगे यहाँ पर प्याज, ये देखिए, और इसको भी हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि हमारे सारे मसाले अच्छे से भुन जाएं। हमारे मसाले यहाँ पर लगभग अब भुन चुके हैं। तो अब हम डालते हैं यहाँ पर दो टमाटर पिसे हुए। अगर आप टमाटर पीस करना डालें तो आप चॉप्ड करके भी डाल सकते हैं और इनको अच्छे से भून लेते हैं। अब हम साथ में कुछ ड्राई मसाले डालेंगे जैसे वन टेबल स्पून haldi powder, half table spoon red chilli powder और स्वाद अनुसार नमक। आप यहाँ पर मसाले कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर पानी की ज़रूरत है आप यहाँ पर पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं, ये देखिए एकदम से। अब हम डालेंगे यहाँ पर एक कटोरी दही। आपके पास में दही नहीं है तो आप छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या दही या छाछ कुछ भी नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इनको हम अच्छे से भून लेते हैं, ये देखिए। और इसको हमें लगातार चलाते रहना है ताकि हमारा दही फटे नहीं। और यहाँ पर डालेंगे हम बारीक कटा हुआ पालक।
और बारीक कटी हुई methi. ये देखिए, हमने यहाँ पर पालक methi कम ज़्यादा करके लिया है। अगर आपको methi पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इनको हम मसाले के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप पालक को चॉप्ड करके ना डाल करके आप पीस कर डाल सकते हैं। और पालक और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और इसको चार पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ देते हैं। तो चार पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारा पालक और methi अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और इसको हम चला देते हैं। अब हम डालेंगे यहाँ पर जो हमने shimla mirch और प्याज को फ्राई किया था वो। ये देखिए हमने यहाँ पर सारी shimla mirch और प्याज डाल दिए है और यहाँ पर हम paneer डालेंगे साथ में ही और इनको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप इस recipe को घर पर ट्राई ज़रूर करें। तो देखिए हमारे मसाले मतलब shimla mirch, प्याज, paneer अच्छे से मिक्स हो गए हैं और सात से आठ मिनट के लिए इसको ढककर छोड़ देते हैं। तो सात से आठ मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्जी के अंदर अच्छे से उबाली आ चुकी है और इसको अब हम चमचे से चला देते हैं और दोबारा से हम इसी तरीके से ढक देंगे सात आठ मिनट के लिए। देखिए सात आठ मिनट भी हमारे यहाँ पर हो चुके हैं और अब हम सब्जी को चला देते हैं। सब्जी दिखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है, एकदम परफेक्ट, और खुशबू भी अच्छी आ रही है, कलर भी बहुत ही अच्छा आया हुआ है। और यहाँ पर हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम डालते हैं यहाँ पर आधा चम्मच Garam masala और Garam masala को सब्जी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हमारा यहाँ पर Garam masala अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम डालते हैं यहाँ पर Hara dhaniya। ये देखिए हमने यहाँ पर Hara dhaniya भी डाल दिया है। Hara dhaniya से खुशबू और स्वाद बहुत ही लाजवाब बन जाता है, मतलब बढ़ जाता है। तो अब हम इस सब्जी को सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सब्जी को सर्विंग बाउल में सर्व कर दिया है। I hope मेरी video आपको pasand aayi होगी तो मुझे कमेंट करके बताएँ कि मेरी recipe कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।